Hello, very good morning all बच्चा पार्टी। आज हम लोग पढ़ेंगे चैप्टर नंबर एट जिसका नाम है Furrr. Environment में Furrr मतलब क्या होता है? Furrr करके हम लोग जो बर्ड्स को उड़ाते हैं ना, कहीं बैठे होते आप लोग देखते हो जो पीजन्स होते हैं या फिर पैरोट्स Furrr करके ऐसे उड़ाते हैं। ये एक वर्ड है, तो उसको ही यहाँ पर टाइटल दिया हुआ है। तो हम लोग ये चैप्टर में देखने वाले हैं डिफरेंट बर्ड्स के बारे में कि उनकी क्या स्पेशलिटी है और वो क्या करते हैं, क्या खाते हैं, वो सारी डिटेल्स। तो यह हम पर सबसे पहले कुछ पजल जैसा दिया हुआ है जहाँ पर हमें बर्ड के नेम गैस करने हैं और आंसर देना है। So here we go. First one, on my head I have a crest, कि मेरे हेड के ऊपर एक क्रेस्ट है, कलगी है। All say I dance the best, और सारे लोग कहते हैं कि मेरा डांस सबसे बेस्ट है। Of my feathers I am so proud, और मेरे जो फीदर्स है, पंख है मेरे, उसका मुझे बहुत ही प्यार है, प्राउड फील होता है, गर्व होता है मुझे। Before the rain I cry aloud, और बारिश होने से पहले मैं बहुत ही रोता हूँ और डांस करता है। तो बताओ ये बर्ड कौन सा होगा, है ना? बहुत ही इजी है। देखिए यहाँ पर ये बर्ड का फोटो भी दिया हुआ है, ये बर्ड बोल रहा है, ये बर्ड का फोटो भी दिया है, तो ये बर्ड को देख के ही आपको पता चल जाएगा। तो इसका आंसर आप लिख देना। ओके, क्या आंसर आएगा? क्या आंसर होने वाला है इसका? पीकॉक। वेरी गुड। तो ये पीकॉक बर्ड है जिसके माथे पर क्रेस्ट कलगी होती है और वो बेस्ट डांस करता है, उसके फीदर्स भी बहुत बढ़िया होते हैं और वो रेन से पहले क्राई करता है, मतलब वो टहक टहक करके जो करता है ना, उसको वो क्राई। सेकंड जो है, इसका भी देखिए यहाँ पर फोटो दिया हुआ है। Long and grooved is my tail, उसकी जो टेल होती है, पूंछ, वो लॉन्ग है और ग्रूड है। High up in the sky I sail, और मैं स्काई में बहुत हाई, बहुत ऊपर तक उड़ता रहता हूँ, सेल करता हूँ, मतलब कि हवा में तैरना, उड़ना। I pick and eat all the mice, और मैं माइस को, किसको खाता है ये? चूहों को पकड़ पकड़ के खाता है। The blank is what you call me, तो आप मुझे क्या बुलाओगे? देखिए फोटो में है ना, जो बहुत ही ऊपर उड़ता है और ये माइस को खाता है। ये नाम का एक फेस्टिवल भी इसके नाम के जैसा ही हम लोग सेलिब्रेट करते हैं ना, तो ये है काइट। वेरी गुड। हाँ, जो काइट होती है, समड़ी जिसको बोलते हैं हम लोग, तो वो है ये। Next, My feathers are green, मेरे जो फीदर्स है वो ग्रीन है। माई बीक इज़ रेड, उसकी बीक जो है, उसकी चांच चोंच जो है वो रेड है। Guava and green chilli I am fed, और मुझे लोग क्या खिलाते हैं, ग्रीन चिली और गुआ उसको बहुत ही पसंद है। I love to copy people's voice, और उसको पीपल का वॉइस भी कॉपी करने में मज़ा आता है। And keep making a lot of noise, और बहुत ज़्यादा आवाज़ करते रहना उसको पसंद है। तो बताओ ये कौन है? ये तो सबसे इजी है ना, जो ग्रीन फीदर्स है, रेड बीक है उसकी, और जो मिर्ची ज़्यादा खाता है और गुआ, तो ये है पैरोट। वेरी गुड, तो पैरोट है। उसके बाद ये नीचे वाला word, black are my feathers and black is my colour, मेरा कलर भी ब्लैक है और मेरे फीदर्स भी black. Crow crow I do all day long, और पूरे दिन ऐसे क्रो क्रो करके काव काव करके चिल्लाता रहता है। तो ऐसा तो एक ही बर्ड है, सबको पता ही है, है ना। तो ये वाला बर्ड क्रो। अब सामने के पेज पर देखते हैं, यहाँ पर कुहू कुहू इज माई साउंड, मेरा जो साउंड है, मेरी आवाज़ है, वो है कुहू कुहू। Everywhere I am found, और मैं सब जगह दिख जाती हूँ। My sweet voice gives me fame, और मेरा जो स्वीट वॉइस है उसकी वजह से लोग मुझे जानते हैं, मुझे फेम मिलती है। ब्लैंक इज़ माई नेम, तो बताओ मेरा नाम क्या है। इसके लिए दो वर्ड हो सकते हैं, एक हम लिखते हैं कुकू और कोयल। तो ये कोयल जो है बहुत ही सुरीला गाती है, उसके लिए हम कुकू वर्ड यूज़ करेंगे, C U C K double O. Next, ये जो बड़ा सा बर्ड दिख रहा है, देखिए कितना बड़ा है। Dead animals I do eat, कि जो डेड एनिमल्स मरे हुए होते हैं उसको मैं ईट करता हूँ। Making places clean and neat, और जो प्लेसेस गंदे होते हैं उसको मैं क्लीन करता हूँ और नीट, एकदम क्लीन और नीट कर देता हूँ। High up in the blank I fly, और बहुत ही ऊपर तक मैं उड़ता हूँ। कहाँ पे उड़ेगा वो? High up in the blank I fly, तो बहुत ऊपर कहाँ उड़ेगा वो? जगह कौन सी होगी वो? ज़मीन होगी? नहीं होगी, तो फिर आसमान में। तो आसमान के लिए वर्ड है sky. High up in the sky I fly, कि मैं स्काई में, तो यहाँ पर बर्ड का नाम नहीं लिखना है, हमें स्काई लिखना है। तो स्काई में वो उड़ता है। Vulture is what I am called by, और मुझे लोग वल्चर कह के बुलाते हैं। वल्चर मतलब कि गिद्ध। Next, my beak is pink, जो मेरी बीक है वो पिंक है। फीदर्स ग्रे, और मेरे जो फीदर्स है वो ग्रे कलर के हैं। गुटुरगु आई गॉन ऑल डे, कि गुटुरगु गुटुरगु पूरा दिन करता रहता हूँ मैं। In houses I make my home, और घरों के अंदर मैं अपना घर बनाता हूँ। अब blank is how I am known, और मैं कैसे जाना जाता हूँ, क्या बोलेंगे इसको, ये बर्ड को?
ये बर्ड है, इसके दो, इसके भी दो स्पेलिंग है, पीजन या फिर डव। वेरी गुड, तो इसको डव बोलेंगे हम लोग और पीजन। नेक्स्ट ये वाला bird, my beak is very special, मेरी जो बीक है वो बहुत ही स्पेशल है। I use it like a needle, मैं उसको नीडल के जैसे यूज़ करता हूँ। नीडल होती है ना जो स्टिच करने के काम में आती है। Stitching leaves I make my home, और जो उसका घर है उसके लिए वो क्या करता है, लीव्स को स्टिच करता है और उसका घर बनाता है। The blank bird is how I am known, तो ये बर्ड जो है उसको क्या बोलते हैं, तो ऐसा कौन सा बर्ड है जो अपने लीव्स को स्टिच करके अपना घर बनाता है, तो ये वो वाला बर्ड है। ये बर्ड को बोलते हैं हम लोग, किसको पता है, कौन जानता है इसको, कमेंट कीजिए आप, है ना। ये है tailor bird. Very good. Tailor जैसे कि दर्जी कैसे स्टिच करता है कपड़ों को, वैसे ही ये लीव्स को स्टिच करता है। और ये वाला bird, in trunk of tree holes I make, कि जो ट्री होता है उसके अंदर ये होल्स बनाता है। हिडन इंसेक्ट्स आई इनटेक, और जो इंसेक्ट जो छुपे हुए होते हैं ट्री के अंदर, तो वो वहाँ से उनको निकाल के खाता है। टुक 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 I work all the day, और ऐसे ठुक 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 पूरा दिन वो ऐसे ही चोंच मारता रहता है। The blank is what people say, और पीपल मुझे क्या बुलाता है ना, जैसे लकड़ियों में ऐसे छेद करता रहता है पीपलों के वो ट्रंक में, ट्रीज के ट्रंक में, तो ये वाले बर्ड जो है उसको क्या बुलाते हैं सारे लोग, वुड पीकर। इसको वुड पीकर, लकड़हारा है ना, लक्कड़ खोज जिसको बोलते हैं हम लोग, वो वाला बर्ड है। अब चलते हैं हम पीछे की ओर। Why there is there so much noise in the jungle, I just can not sleep. और ये आउल जो है वो बोलता है कि इतना सारा आवाज़ क्यों हो रहा है भाई जंगल में, मुझे नींद नहीं आ रही है। Dear owl the birds are all praising themselves and shouting, कि सारे बर्ड अपनी खुद की प्रेज कर रहे हैं, अपने बारे में बता रहे हैं और चिल्ला रहे हैं। ये वाला बर्ड है, ये आउल है, और ये उसके बाजू में जो बर्ड है वो कौन सा है, जानता है कोई क्या इसको? ये बर्ड है बुलबुल। अब देखिए यहाँ पर, there was a meeting of birds, owl has started to talk. जब देखिए बर्ड्स की मीटिंग हुई थी उसमें आउल ने बोलना स्टार्ट किया। It said we all are special in our own ways, कि हम अपने सारे अलग अलग वेज में स्पेशल है। Our claws, beaks, feathers and sounds are different yet we all We are all birds, कि हम सारे बर्ड्स हैं, फिर भी हमारे क्लॉज मतलब कि उनके जो पंजे होते हैं, बीक्स होती है, चांच होती है, फीदर्स उसके पंख होते हैं और साउंड्स सबका अलग अलग है। सारे बर्ड है फिर भी जैसे ही आप लोग देखते हो, आप सारे भी बच्चे हो, इंसान हैं हम लोग, पर सारे लोग एक जैसे हैं क्या? सबके नाखून अलग, सबके नोज़ अलग है, सबका मुंह अलग है, सबके पैर अलग अलग है, हाथ अलग है, है ना। तो सारी चीज़ें हमारी अलग है। तो वैसे ही बर्ड में भी सारे बर्ड एक जैसे होते नहीं हैं, उनकी सारी चीज़ें अलग अलग होती है। If we all looked alike, ate the same food and made the same sound, think how dull the world would be. तो सोचिए अगर ये सारे बर्ड एक जैसे ही, मतलब सारे पैरोट तो सारे पैरोट ही होते, पीकॉक नहीं होता, बुलबुल नहीं होती, क्रो नहीं होता, तो कैसा लगता? सारे ऐसे सेम ही फूड खाते और सेम ही साउंड करते, हाँ एकदम डल लगता, मतलब कुछ मज़ा आता नहीं। तो हम भी है ना, घर में भी आप लोग देखते हो कि हमें वैरायटीज़ बहुत पसंद है ना। खाने में हर रोज़ मम्मी एक ही चीज़ बना के आपको खिलाए, आलू की सब्जी और रोटी रोज़ खिला खिला ही करे तो खाओगे आप? नहीं खाओगे। क्यों? क्योंकि आप बोर हो जाओगे फिर, ये तो बोरिंग है भाई, एक का एक सेम खाना, थोड़ा अलग बनाओ मम्मी, हाँ कभी कभी डोसा बनाओ, कभी कभी बाहर से पिज़्ज़ा मंगवाओ, ऐसा मत करना भाई, हाँ। तो ऐसा हम लोग भी डिफरेंट अलग अलग चीज़ें करते हैं। अब नीचे एक्सरसाइज है think and write. Which of the birds mentioned in the lesson have you seen, write their names. अब ये बर्ड जो हमने अंदर लेसन में आके आंसर लिखे वो आप देखिए और उनमें से यहाँ पर नाम लिखिए जिनको आपने देखा है। ज़्यादातर बर्ड्स को आपने देखा ही होगा, पीकॉक है, क्रो है, है ना। तो वो बर्ड को आपने जो जो लिख देखे हैं, या फिर आप कहीं वो कांकरिया गए हो, कोई जू में दूसरे गए हो, तो वहाँ पर आपने बर्ड्स देखे हो, तो यहाँ पे उनके नाम लिखिए। अब नीचे find out, now go out and look for birds around. अब आप घर से बाहर निकलिए, अपने छत पे जाइए और देखिए कि आपके आसपास कौन-कौन से बर्ड्स हैं। आप सुबह उठ के देखिए, शाम को देखिए, कौन-कौन से बर्ड्स आपको देखने को मिलते हैं। How many birds could you see, आपको कौन, आप कौन-कौन से बर्ड्स को देख सकते हो। How many birds do you know from them, उनमें से आप कितने बर्ड्स को जानते हो, है ना। आप जो भी बर्ड्स देखोगे तो आपको तो बहुत सारे बर्ड दिखेंगे, तो आप क्या सारे बर्ड्स के नाम जानते हो, हम्म? या फिर वो क्या करते हैं वो सब जानते हो? तो ये अच्छे से ऑब्जर्व करके आप बताओगे मुझे कि आपके आसपास कौन-कौन से बर्ड्स हैं और वो क्या करते हैं और आप कितने बर्ड्स को जानते हो, उनका नाम क्या है। ओके, अब आपने अपने घर के आसपास जो भी बर्ड्स देखे हैं उनके बारे में यहाँ पे लिखना है कि आपने कौन कौन से बर्ड्स देखे हैं। तो यहाँ पर आपको नेम ऑफ द बर्ड्स, यहाँ पे आप बर्ड्स के नेम लिखेंगे। उसके बाद सेकंड में है where did you see this, आपने वो बर्ड को कहाँ देखा। इन वाटर, पानी के अंदर देखा, ऑन द ट्री, ट्री के ऊपर देखा, ऑन द ग्राउंड, क्या ग्राउंड के ऊपर देखा, इन द हाउस, अपने घर में देखा है, या फिर फ्लाइंग या उड़ता हुआ। तो कोई भी ऐसे बर्ड का नाम आप लिख दो। जैसे कि यहाँ पे हम लोग लिखते हैं पैरोट, तो पैरोट के आपने कहाँ देखा है? किसी ने वाटर में देखा है क्या? पैरोट वाटर में होता है? नहीं। ऑन द ट्री, ट्री पे हो सकता है, तो किसी ने ट्री पे देखा हो सकता है, या फिर किसी ने ग्राउंड पे, कोई ग्राउंड पे देख रहा हो उसको, इन द हाउस, घर के अंदर किसी के आया हो, या फिर फ्लाइंग, उड़ता हुआ। तो आपने जो भी देखा है उसके सामने आपको टिक करना है यहाँ पे कि मैंने यहाँ देखा है, ट्री पे देखा है, ग्राउंड पे भी देखा है, किसी ने घर में देखा है। तो आप जहाँ जहाँ आपने देखा हो वहाँ टिक कर सकते हो। दूसरा हम लोग देख सकते हैं ज़्यादातर जो बर्ड होता है, फॉर एग्जांपल दूसरा एक है हैन, आपने मुर्गी देखी होगी अपने आसपास ज़्यादातर, है ना। तो वो आपने कहाँ पे देखी है वो आपको टिक करना है। तो ऐसे ही आप सारे बर्ड्स को ऑब्जर्व करो। पिकॉक है, क्रो है, स्पैरो है, तो आपने जो जो देखे हैं वो सारे यहाँ पे स्पेलिंग लिखने हैं और वो आपने कहाँ देखा है वो सारा इन ब्लैंक्स में टिक करना है। ओके, तो ये बहुत ही ईजी है, आप इसको अच्छे से कंप्लीट कर देना है। Have you ever notice that different birds have different types of beaks? क्या आपने कभी नोटिस किया है कि अलग-अलग जो बर्ड्स होते हैं उनकी बीक्स भी अलग-अलग, उनकी चांच चोंच जो होती है वो अलग-अलग होती है। Given below are pictures of beak of birds, look at them carefully and identify the birds and write their names. यहाँ पर देखिए तीन पिक्चर्स दिए हुए हैं, आपको अच्छे से इनको ऑब्जर्व करना है और बर्ड्स का नाम लिखना है। ये देखिए फर्स्ट ये बीक को आप ऑब्जर्व कीजिए कैसी है, थोड़ी नुकीली है, फिर ये थोड़ी लंबी है, ये थोड़ी अलग है। तो ये सारे बर्ड कौन से, ये वाला बर्ड आगे हमने लिखा हुआ है पैरोट, ये है क्रो और ये है पिकॉक। तो ये सारे स्पेलिंग आप इसके नीचे लिख दीजिए और फिर आप अच्छे से इसको ऑब्जर्व कीजिए और देखिए कि ये तीनों बीक में क्या-क्या डिफरेंस है। आप डिस्कस कीजिए अपने पेरेंट्स के साथ, अपने टीचर्स के साथ, और ये जानिए कि ये सब में क्यों अलग है और कैसे अलग है और उनको कैसे उससे फ़ायदा होता है। आपने क्या-क्या ऑब्जर्व किया वो आप शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ, बताइए कि मैंने ये सब में ये ये डिफरेंस देखा पूरे क्लास के साथ, है ना, ये आपको बताना है। ओके, पीछे के पेज पर भी जैसे दो बर्ड दिए हुए हैं, ये काइट है और एक है क्रेन जिसको बगुला हम बोलते हैं, और एक ये ब्लैंक हमें दिया हुआ है। तो अभी ब्लैंक में क्या करना है, ये दोनों के बीच भी आप ऑब्जर्व कीजिए, बहुत ही डिफरेंस है इन दोनों के बीच में, है ना।
In the blank space draw a picture of a beak of some other bird, colour it and write its name. आपने जो भी दूसरा बर्ड देखा है उसकी बीक आप यहाँ पे ड्रॉ कीजिए और उसका नाम लिखिए उसको कलर करके। Just as birds have different types of beaks, they also eat different types of food. अब ये देखिए कि सारे बर्ड्स की बीक भी अलग-अलग होती है और वैसे ही उनकी फूड हैबिट्स, वो खाना भी सारे बर्ड्स अलग-अलग खाते हैं। वाइल सम ईट फ्रूट्स, कुछ जो बर्ड्स होते हैं वो फ्रूट्स खाते हैं, सम ईट सीड्स, और कुछ जो होते हैं वो सीड्स खाते हैं जैसे कि ग्रेन्स खाते हैं, and some eat eggs while others eat fish, और कुछ लोग फिश खाते हैं और कुछ बर्ड्स एग खाते हैं। Now match the birds with their food. अब ये देखिए एक बहुत ही इंटरेस्टिंग पजल है, आपको ये सारे देखने हैं। बर्ड से देखिए यहाँ पर वल्चर, काइट, फिर थर्ड वन है बुलबुल बर्ड है, पैरोट, और ये कौन सा बर्ड है, नहीं ये, ये वुड पिकर बर्ड है, वुड पिकर, उसके बाद पैरोट और पिजन डव। तो इसको आपको सामने मैच करना है कि वो कौन सा जो बर्ड है वो क्या खाता है इनमें से। फॉर एग्जांपल हम लोग कोई भी एक ले लेते हैं, जैसे कि ये, आ, मिर्ची है, ओके, तो ये जो चिली है वो कौन ज़्यादा खाता है, पैरोट। तो आपको यहाँ से उसको मैच करना है। तो वैसे ही ये सारे जो है फूड को उसके बर्ड्स के साथ मैच करके बताइए। अब सामने के पेज पर have you ever notice that birds fly and walk in different ways, क्या आपने कभी देखा है कि बर्ड्स जो होते हैं वो फ्लाई भी अलग-अलग तरीके से करते हैं और वो चलते भी अलग-अलग वेज में हैं। Their neck movements also differ, उनकी जो नेक मूवमेंट्स, उनकी गर्दन की मूवमेंट्स होती है वो भी बहुत अलग होती है। The myna moves her neck back and forth with a jerk. The owl can rotate its neck backward to a great extent. तो ये जो मैना है और ये आउल है वो अपनी गर्दन को ऐसे अच्छे से रोटेट कर सकते हैं। There are some birds which can imitate our voice, और कुछ बर्ड्स ऐसे हैं जो हमारे वॉइस की कॉपी कर सकते हैं। Do you know the name of any such bird, क्या आपको ऐसा बर्ड कोई पता है? Draw its picture in your notebook and colour it and write its name. तो ऐसे एक बर्ड का आपको पिक्चर बनाना है, उसमें कलर कीजिए और उसका नाम लिख दीजिए। तो बहुत ईजी है, सारे बच्चे अपनी नोटबुक में ये होमवर्क में आपका कंप्लीट करके मुझे दिखा देना कि ये बर्ड है और उसको कलर करके अच्छे से बनाना है। Now observe, go outside and watch how birds walk and move their necks, कि बर्ड कैसे चलते हैं और अपनी गर्दन को कैसे हिलाते हैं। Look at their feathers and listen to the sounds made by them. उनके फीदर्स को देखिए और वो आवाज़ कैसी बनाते हैं वो भी ऑब्जर्व कीजिए, सुनिए अच्छे से ध्यान से। Copy the sounds made by any three birds. कोई भी बर्ड्स जो ऐसे साउंड कर रहा हो वो आप कॉपी कीजिए, आप भी ट्राई कीजिए कि आप ऐसी आवाज़ निकालें।
Copy their neck movements too, और उनकी जो नेक मूवमेंट्स है उनकी गर्दन की, वो भी आपको कॉपी करनी है। Ask your friends to guess which bird you copy, और अपने फ्रेंड्स को, अपने पेरेंट्स को पूछना है कि बताइए ऐसा कौन सा बर्ड आवाज़ निकालता है, ऐसा कौन सा बर्ड ऐसे अपने गर्दन घुमाता है, तो वो भी आपको पूछना है। तो यहाँ से आप अच्छे से ऑब्जर्वेशन आपका हो जाएगा, आपको पता चलेगा कौन सा बर्ड कैसे करता है। Now the नीचे the feather of birds are different colours. अब सारे बर्ड्स होते हैं उनके फीदर्स वो अलग अलग कलर्स के होते हैं। शेप्स एंड साइज है ना, शेप भी अलग होता है और साइज भी, जैसे कि पीकॉक है उसके फीदर्स बड़े बड़े होते हैं, फिर क्रो है, पैरोट है, उसके फीदर्स छोटे होते हैं और सबका कलर भी बहुत ही डिफरेंट होता है। Their feathers help them to fly and keep them warm too. उनके फीदर्स जो होते हैं वो क्या काम में आते हैं, उनको फ्लाई करवाने। अगर उनके पंख ही ना हो तो वो फ्लाई कर पाएंगे। And keep them warm too, और उनको वार्म रखने के लिए। From time to time birds lose their old feathers and new ones grow in their place. जैसे टाइम जाता है वैसे अपने वो ओल्ड फीदर्स गिरा देते हैं और नए फीदर्स उनको होते हैं, ग्रो करते हैं। जैसे कि आपने पीकॉक में देखा होगा, कभी-कभी उसके सारे फीदर्स गिर जाते हैं, बाद में फिर से नए फीदर्स आते हैं। You must have often seen feathers of birds lying around. आपने भी अपने आसपास बहुत सारे ऐसे पंख देखे होंगे जो कहीं पर गिरे हुए होंगे और आपको पता ही नहीं होगा वो कौन से बर्ड का है ना। तो कुछ बर्ड का हमें पता चल जाता है पर कुछ बर्ड्स का हमें पता चलेगा नहीं। अब ये एक्टिविटी है, collect feathers which you find lying around. आप अपने आसपास जाइए और ऐसे फीदर्स को ढूंढिए कि जो आपके आसपास पड़े हो। Study their shape, size, colour and discuss about them. ये सारे की शेप कौन सा है, साइज कौन सी है, कलर और वो सबके बारे में अपने फ्रेंड से, पेरेंट्स से डिस्कस कीजिए। Make the picture of a bird in your notebook and paste the feathers on it, write its name. और जो भी फीदर आपको मिला है वो बर्ड का पिक्चर ड्रॉ कीजिए नोटबुक में और फीदर्स को वहाँ पे चिपका दीजिए और उसका नाम लिखिए बर्ड का। Other than birds which are the other animals that can fly. Bird के अलावा और कौन कौन से एनिमल हैं जो फ्लाई कर सकते हैं। अब यहाँ पे आप सोचिए और यहाँ पे नाम लिखिए उसके, बताइए मुझे, डिस्कस कीजिए कमेंट में यहाँ पर कीजिए कि ऐसे कौन से बर्ड्स हैं जो फ्लाई कर सकते हैं, है ना, एनिमल्स दूसरे जो कि बर्ड्स ना हो पर एनिमल्स हो पर फिर भी वो फ्लाई कर सकते हैं। Think and write, if you could fly like a bird where would you like to go. अगर आप बर्ड होते तो आप कहाँ पे जाते उड़ के? चलिए थिंक करिए और लाइक और लिखिए यहाँ पर what else would you do, और आप और क्या करते हैं? हम्म, अगर आपके पंख होते तो सोचिए आप कहाँ कहाँ घूमने जाते, आपको कितना मज़ा आता। तो ये सब आपको यहाँ पे लिखना है। What second question, what would happen if birds could not fly but only walk on their feet. Birds का भी ऐसा होता हमारे जैसा ही कि वो उड़ नहीं पाते पर वो अपने पैर पर ही चलते, तो क्या होता बताइए। चलिए बहुत ही ईजी है, डिस्कस करके यहाँ पे लिख दीजिए। अब यहाँ पर नीचे लेट्स मेक अ कॉक, एक कॉक बनाने के लिए एक्टिविटी दी हुई है। Take a square paper of piece of paper, एक पेपर लीजिए square, fold it along the dotted lines as shown in the picture. Picture में दिखाया है वैसे ही इसको फोल्ड कीजिए। देखिए यहाँ पे फोल्ड किया हुआ है। Fold the paper into half along the dotted line, और डॉटेड लाइन के हाफ तक इसको फोल्ड कीजिए। Third, now fold the paper along the dotted line, और डॉटेड लाइन के साथ भी उसको फोल्ड कीजिए अब। Okay, fourth, fold the paper to make the beak of the cock, और पेपर को आगे से फोल्ड कीजिए जिससे कि कॉक की बीक बन जाए। Five, take a piece of red paper and cut it in the shape of a crest of a cock. अब ये रेड कलर का ऐसा कोई पार्ट लीजिए और उसको ऐसे काटिए कि जैसे वो कॉक की ऐसे क्रेस्ट लगे, ऊपर की उसकी कलगी लगे। Paste this on the head of the cock, उसको पेस्ट, उसको गम की मदद से यहाँ पर चिपका दीजिए। Six, cut a small round circle from a black paper, paste it to make the eye of the cock, और now the cock is ready. अब ये कैसे ब्लैक कलर का पेपर लीजिए, उसको कट कीजिए और यहाँ पे चिपका दीजिए, तो ये कॉक आपका रेडी हो गया। तो सारे बच्चे ये रेडी करके मुझे दिखाएंगे। ओके, सो यहाँ पर हमारे चैप्टर नंबर एट था जो Furrr, वो कंप्लीट होता है, और अगले वीडियो में हम लोग चैप्टर नंबर नाइन लर्न करेंगे। Okay, bye bye.